प्रदानमंती नरीन मोदी के देश बर में यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करने के बयान का आम आत्मी पार्टी और उद्व ठाकरे गुटकिशियों से दाने समाथन किया है हाला कि उद्व ने सरकार के स्परश्ची करन की शर्द रखी है शर्द परवार के नेतरत वाल राष्ट्री कॉंगर्स पार्टी ने ना तो यूसी सी का समथन किया है और नहीं सपोर्ट किया है यानि वो न्यूट्रिल है वही नैशनल कॉंफरेंस लीडर फारुक अबदुल्ला ने कहा कि सरकार को यूसी सी लागू करने के नतीजों पर बार बार विचार कर लेना चाहिए प्रदान मंत्री मोदी ने 27 जून को भुपाल में भाच्पा के 10 लाग बुद कारकरताओं को समोधित करते वे देश भर में उनिफॉर्म सिविल कोट जल्द लागू करने के वकालत की थी पी-म ने कहा उनिफॉर्म सिविल कोट पर लोगों को भड़काया जा रहा है एक घर दो कानूनों से नहीं चल सकता बीजेप ये ब्रहम दूर करेगी यूनिफॉर्म सिविल कोट का आम आदमी पार्टी ने समतन किया है एएपी के राजस्वा सांजा संदी पाठक ने कहा हम यूचिसी का समतन करते हैं क्योंकि आर्टिकल 44 भी कहता है कि देश में यूचिसी होना चाहिए हाला कि इसके लिए सभी दर्म लोगों राजनतिक पार्टी और संगठनों से सला मश्वरा पर आम सहमती बनाई जानी चाहिए इसी के साथ बने रहे राजनामा टीवी पर हन्नेवाद